नमस्कार दोस्तो और अरे स्टोरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरा नाम है जिशान और आप देख रहे हैं जिशान अली चैनल को दोस्तो आज की कहानी ओयोर रूम को लेकर है जो बेहट डरामनी कहानी है तो कहानी को पूरा सुनिएगा ये कहानी करिश्मा और संजे की है जो की बहुत ही अच्छे दोस्तो वा करते थे करिश्मा और संजे की के दिनों से एक दूसरे से मिलने की कोशिश जारी थी लेकिन अलग-अलग शहर में काम करने की वज़ा से जिसके लिए उनको वक्त नहीं मिल पाता था एक दूसरे से मिलने का करिश्मा ने घूमने की सारी जगे की लिष्ट बना ली थी उसने सब कुछ अपने तरीके से प्लैन कर लिया था ताकि एक अंजान शहर जाने के बाद उन दोनों को किसी भी परिशानी का सामना ना करना पड़े इस्टे के लिए करिश्मा ने एक होटल में रूम बुक कर लिया था और 18 मार्च की रात दोनों दिल्ली के एरपोट पर मिले थे करिश्मा हेलो संजे पता है मैंने तुम्हें कितना मिस किया है संजे कहता है कि मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया है दोनों एरबोर्ट से सीधा होटल की तरफ निकल जाते हैं तकरीबत एक गंटे के बाद दोनों अपने होटल में पहुच जाते हैं होटल बाहर से बहुत ही खुबसूरत लग रहा था इतना खुबसूरत होटल देखकर संजे काफी खुश हो गया था संजे सच में तुम्हारी प्लैनिंग और चोईस हमेशा से टोप रही है करिश्मा हाँ जैसे कि मैं दोनों ने एक होटल में चेकिंग की अपने रूम में दोनों पहुँचते हैं फ्रेश होते हैं और एक दूसरे से बात करने लगते हैं दोनों का ही long distance relationship था और एक एक साल में दोनों मिला करते थे और एक साल बात भी दोनों एक दूसरे से बहुत मिलकर खुश होते थे इस बीच जो भी एक दूसरे के साथ हुआ दोनों एक दूसरे के साथ शेयर करते थे बात करते करते दोनों एक दूसरे के करीब आ गए और एक दूसरे को आगोश में ले लिया संजे हम एक साथ क्यों नहीं रह सकते करिश्मा देखो संजे कोशिश तो मेरी यही है कि तुम और मैं एक साथ रहें लेकिन मैं इतना बीजी रहती हूँ कि ऐसा हो नहीं पाता करिश्मा और संजे एक दूसरे से बात करी रहे थे कि तभी रूम में बातरूम से कोई आवाज आती है पहले तो उन्हें लगा कि गरिजर में कोई प्रोबलम होगी लेकिन ध्यान से सुनने पर करिश्मा ने ये महसूस किया कि ये किसी की दिवार पर नखून मारने की आवाज है ऐसे में समझ आता है कि करिश्मा काफी डर गई थी और वह संजे को यह बात बता रही थी कि संजे बातरूम की तरफ जाता है वो बातरूम में बिल्ली थी करिश्मा मैंने तुम्हें खामखाही डरा दिया चैन की सांस लेते हुए दोनों बैड पर फिर से लेड जाते हैं एक दूसरे से बात करने लगे तब ही उन्हें महसूस हुआ कि उनके बैड के नीचे कोई गहरी सांसे ले रहा है अब ये बात दोनों ने महसूस की जिसके बात करिश्मा ने बैड के नीचे देखा जो देखती है तो वो एकदम डर जाती है और जोर से चीक मारती है संजे को कुछ समझ नहीं आया और उसने भी जब बैड के नीचे देखा तो वह उसे कुछ दिखाई दिया करिश्मा को अब उस कमरे में कुछ अजीब सा लगने लगा था उसे वह किसी तीसरे के होने का एहसास होने लगा था संजे ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन करिश्मा अब वहां रुखना नहीं चाहती थी तब ही सामने रखा शीशा अपने आप ही हिलने लगा इस डरावने नजारे को देखकर दोनों की सांसे फूरने लगी अब बास साफ हो गई थी कि सच में इस कमरे में कोई तीसरा शक्स है अचानक इस शिचा तूटकर चकना चूर हो गया लेकिन अब जो उन दोनों ने देखा वो बहुत डरावना था उस कमरे में एक कैमरा फिट था जो की संजे के द्वारा लगाया गया था जिसमें ये सब वीडियो रिकोर्ड हो रही थी फिट दोनों जल्दी जल्दी ये देखकर शोग हो गए तो उसने संजे से बोला संजे ये कैमरा यहाँ पर कैसे आया तो संजे थोड़ा घपरा गया और उसने उसे हकीकत बताई कि ये कैमरा मैंने इसले लगाया था क्योंकि मैं तुम्हें ब्लेकमेल करना चाहता था क्योंकि तुम मेरे साथ नहीं रह रही थी मैं चाहता था कि हम दोनों साथ साथ रहें और इस तरीके से उस लड़की की जान बच गई एक तरीके से अगर वो संजे उसकी recording कर लेता तो उसको हमेशा blackmail करता रहता भूतिया आकरिती एकदम से उस लड़की के सामने आई जिसने उससे बचा लिया उस कमरे में कोई तो तीसरा था जो की संजे से उस लड़की को बचाना चाहता था जिसका नाम करिश्मा था तो दोस्तों आज की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करकर ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहां भूलें धन्यवाद शुक्राद रे